तो दोस्तों आपका भी फ़ोन जो है क्या पानी में गिर गया है? आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो ज़रूर आपके फ़ोन में जो है पानी चला गया होगा या फिर आपका जो है मोबाइल पानी में गिर गया होगा। तो दोस्तों आज जो है मैं आपको सावधानियां बताऊंगा कि आपको किस किस चीज़ों का ध्यान रखना है जब आपका फ़ोन जो है पानी में गिर गया है और क्या क्या चीज़ें आपको करनी है जिससे आपका फ़ोन जो है पहले की तरह मस्त चलने लग जाए। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मैं कुणाल मदान दिल्ली से करता हूं आप सभी का स्वागत अपने YouTube channel Kunal technical solutions पे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की video. No time waste, no drama. बात करते हैं मोबाइल की कि कैसे पानी में गिरने के बाद आप जो है मोबाइल को वापस से पहले जैसा कर सकते हैं। आपको इन तरीकों का इस्तेमाल करना है। मैं विश्वास दिलाता हूं कि मोबाइल आपका पानी में गिरने के बाद भी पहले की तरह चलने लग जाएगा। आज जैसे जैसे मैं आपको स्टेप बताऊंगा आप जो है वैसे वैसे अगर अपने मोबाइल के साथ करेंगे तो आपका मोबाइल जो है पहले की तरह वर्क करने लग जाएगा। आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपका फ़ोन पानी में गिरने के बाद ख़राब हो गया है। दोस्तों जिस समय आपका फ़ोन जो है पानी में गिरा होगा आपके दिमाग में सिर्फ यही बात आई होगी, जैसे श्री राहुल गांधी जी बोलते हैं, गया टाटा बाय बाय, गया मेरा फ़ोन डेड हो गया, अब मेरे को नया लेना पड़ेगा, मेरा तो चूना लग गया।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
पर दोस्तों ऐसा नहीं है, आपका फ़ोन पानी में अभी गिरा है तो मैं आज जैसे जैसे आपको स्टेप बताता हूँ वैसे वैसे स्टेप आप पूरे कीजिएगा तो आपका जो फ़ोन है पहले की तरह बढ़िया काम करने लग जाएगा। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि आपका फ़ोन जैसे बाल्टी वगैरह, टब वगैरह या पानी गिर गया उसके ऊपर, गिलास वगैरह कुछ गिर गया, तो आपको जो है सबसे पहले अपना जो है फ़ोन को स्विच ऑफ करना है। अगर आप फ़ोन को स्विच ऑफ कर देंगे तो शॉर्ट सर्किट होने का जो खतरा होता है मोबाइल में 90% जो है आपका खतरा जो है कम हो जाता है मोबाइल डेड होने का या फिर ख़राब होने का। सबसे पहले आपको फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेना है। दूसरा जो है दोस्तों, आपको जो है अपने मोबाइल में से सिम कार्ड, बैटरी और मेमोरी वो निकाल लेनी है। दोस्तों देखिए इसके दो कारण होते हैं, मैं आपको सिम, मेमोरी और बैटरी निकालने के लिए क्यों कह रहा हूं, क्योंकि दोस्तों देखिए एक तो आपकी अगर बैटरी लगी रहेगी तो शॉर्ट सर्किट होने का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है मोबाइल के अंदर, ठीक है। अगर मान लीजिए आपकी सिम और मेमोरी लगी हुई है तो क्या होता है, बहुत ज़्यादा टाइम तक अगर गीले फ़ोन में आपकी जो है सिम और बैटरी लगी रहेगी तो आपका जो है जो सिम और मेमोरी होती है उसमें जंग लगने का खतरा रहता है। तो दोबारा जो है आपकी मेमोरी और सिम वो वर्क कई बार नहीं करती। पानी के जाने से जो है सिम का जो पिछला हिस्सा होता है, जो हम नीचे की तरफ रखते हैं, सिम का जो होता है सिल्वर कलर का जो हिस्सा होता है उसमें जंग लग जाता है। जो मेमोरी कार्ड होती है उसका जो गोल्डन कलर का जो हिस्सा होता है उसमें भी जंग लग जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले जो है आपको से उसमें से बैटरी, सिम और मेमोरी कार्ड निकाल लेनी है। अगर दोस्तों आपके फ़ोन में से बैटरी नहीं निकलती है, मतलब आपका जो फ़ोन है वो खुलता नहीं है, वो आपको लगता है दोस्तों कि आपका फ़ोन खुलता नहीं है, बट वो फ़ोन खुल जाता है। पर मैं आपको बताता हूँ कि अगर मान लीजिए आपका फ़ोन जो है रिमूवेबल बैटरी वाला नहीं है, आजकल क्योंकि सारे फ़ोन जो है रिमूवेबल बैटरी वाले नहीं आ रहे हैं, उसमें बैटरी जो है रिमूव नहीं होती, तो उसके अंदर दोस्तों सबसे पहले आप सिम कार्ड निकालिए और जो है आप उसमें से मेमोरी कार्ड निकालिए। अगर आपको लगता है कि भाई मैं इस फ़ोन को ओपन कर सकता हूँ, कई बार पीछे से ढक्कन खोल के वो फ़ोन जो है ओपन हो जाते हैं आजकल के, तो बैटरी जो होती है वो एक उसमें माइनस और एक प्लस की तार लगी होती है, तो आयरन की मदद से आप जो है उन तारों को निकाल दीजिए, जिससे कि आपके फ़ोन का शॉर्ट सर्किट होने का खतरा बहुत ही ज़्यादा कम हो जाता है। दोस्तों तीसरी मैं आपको जो बता रहा हूँ, अगर आपका फ़ोन बहुत ज़्यादा पानी में मतलब गिर गया था, जैसे पानी में, या फिर पानी उसके अंदर बिल्कुल चला गया है, तो आप एक काम कर सकते हैं, घर में आप जिस डब्बे के अंदर, बड़ा डब्बा अगर आपका है तो उस डब्बे में जो है चावल होते हैं, कच्चे चावल हम लोग रखते हैं ना, तो कच्चे चावलों के बीच में बड़े डब्बे में हम जो है फ़ोन को 24 घंटे के लिए आप जो है फ़ोन को रख दीजिए। फ़ोन को रखने के बाद आप जो है 24 घंटे रखने के बाद वो जो है आपका फ़ोन सूख जाएगा। अगर मान लीजिए दोस्तों आपका बैटरी सिम बैटरी रिमूवल वाला फ़ोन है तो आप चावल में उसको रखकर आपका फ़ोन वैसे ही 98% आपका फ़ोन ठीक हो जाएगा जब आप उसको चावलों के डब्बे में रख देंगे। अगर चावल का डब्बा आपका छोटा है तो आप किसी प्लेट वगैरह में भी या कोई कटोरे वगैरह में भी चावलों को रख के उसके अंदर जो है तो अपना फ़ोन जो है रख सकते हैं, जो कि चावल जो होते हैं ना आपके फ़ोन में से सारे पानी को खींच लेंगे और उसके बाद जो आपका फ़ोन वर्क करने लग जाएगा। तो चौथे स्टेप में आपको क्या करना है, अगर आपकी बैटरी रिमूवेबल वाला फ़ोन नहीं है, आपके फ़ोन में से बैटरी बाहर नहीं निकलती है, तो दोस्तों आप सिम और मेमोरी ट्रे जो है बाहर निकाल दीजिए, खाली फ़ोन को जो है पानी जो चावल के डिब्बे में आप रख दीजिए। रखने के बाद दोस्तों आप इसके बाद जो स्टेप अपनाइए, अगर आपकी जो फ़ोन है वो अगर बैटरी रिमूवेबल नहीं है तो आप चावलों के अंदर आपने रखा, चावलों में रखने के बाद 24 घंटे बाद जो है आप जो है वार्म, मतलब आपका जो हेयर ड्रायर होता है ना जिससे हम अपने बाल सुखाते हैं, तो हेयर ड्रायर को वार्म पे सेट करके, मतलब सबसे लो वाले पे सेट करके 10 सेंटीमीटर की दूरी से, मतलब इतनी दूरी आप रखिएगा, और ये आपका फ़ोन है, फ़ोन को ऐसे पकड़ के इतनी दूरी से आप जो है हीटअप दीजिएगा। आप जो है 1-2 मिनट तक आगे और 1-2 मिनट तक पीछे की तरफ हीट देंगे जहां बैटरी होती है, तो विश्वास मानिए आपका फ़ोन जो है 95 टू 96% ऑन हो जाएगा, पहले की तरह वर्क करने लग जाएगा। पांचवें स्टेप में आपको क्या करना है, अगला स्टेप जानते हैं। मान लीजिए अगर आप अपने फ़ोन को चावल वगैरह में नहीं रखना चाहते, सूखे चावलों के अंदर अगर आप नहीं रखना चाहते, तो आप जो है 24 घंटे के लिए धूप में अपने फ़ोन को सुखा लीजिए। धूप में सुखाने के बाद 24 घंटे बाद आपको जो मैंने अभी स्टेप बताया, 10 सेंटीमीटर दूर से अपने जो मोबाइल के ऊपर है ड्रायर चला दीजिएगा। 1-2 मिनट ही चलाना, ज़्यादा देर तक मत चलाना। इतनी दूर पर रख के 10 सेंटीमीटर के लिए ऐसे ऐसे घुमाकर ड्रायर पहले स्क्रीन की तरफ चलाना है, फिर बैक साइड में जो है आपको बैटरी की तरफ चलाना है। आपका जो फ़ोन है वो 96 टू 97% वर्क करने लग जाएगा। तो छठे स्टेप में आपको क्या करना है, हमारा जो अगला स्टेप है मैं आपको बता देता हूँ। कई बार ऐसा होता है दोस्तों, बारिश का मौसम होता है और हमारा फ़ोन जो है वो जो है पानी में गिर जाता है या फिर पानी उसके ऊपर चला जाता है। तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे दोस्तों, कई बार जैसे बारिश का मौसम होता है, धूप वगैरह निकलती नहीं है और आप चावल में भी फ़ोन को नहीं रखना चाहते, आप कहते हैं नहीं जी मुझे चावल में भी फ़ोन नहीं रखना, मुझे जो है धूप तो निकल ही नहीं रही, बारिश का मौसम है तो कैसे हम धूप में रख सकते हैं। तो दोस्तों आप एक काम कर सकते हैं, एक कॉटन का कपड़ा या फिर जो हमारा टॉवल होता है ना, टॉवल जिससे हम फेस वगैरह साफ करते हैं और नहाने के बाद जो हम टॉवल यूज़ करते हैं दोस्तों, उस टॉवल पे ऐसे मोबाइल को अपने हाथ में आपको पकड़ना है। हाथ में पकड़ने के बाद जो है आप बड़े आराम से उसको जो है पूरा पहले साफ कीजिए। साफ करने के बाद दोस्तों आप जो है 24 घंटे के लिए उसी में अच्छे से साफ करके लपेट के अच्छे से रख दीजिए कॉटन के कपड़े में। कॉटन कहीं ऐसी जगह पे रखिए जहां थोड़ी गर्म जगह हो और पानी का यूज आप ना करते हो। अच्छा, उसके बाद जो है 24 घंटे बाद जैसे मैंने आपको ड्रायर वाला जो दिया है ऑप्शन, आप ड्रायर जो है उसमें 10 सेंटीमीटर दूर रखकर 1-2 मिनट आगे और 1-2 मिनट बैटरी के पीछे आप कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ स्टेप फॉलो करके आप जो है अपने मोबाइल को डेड होने और जो है शॉर्ट होने से बचा सकते हैं। विश्वास मानिए दोस्तों, मैं जो हूँ पिछले 7 साल से कंप्यूटर और मोबाइल की रिपेयरिंग लाइन में हूँ। पानी जाने के बाद जो मैंने आपको तरीके बताए हैं वो जो है 95, 96 टू 97% तक भी आपके फ़ोन को जो है पहले की तरह बढ़िया कर देता है पानी जाने के बाद भी। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, मोबाइल की इंफॉर्मेटिव वीडियोस, कंप्यूटर की इंफॉर्मेटिव वीडियोस और कंप्यूटर नोट्स भी मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूं। तो दोस्तों ऐसी वीडियोस के लिए अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।